हेलो फ्रेंड्स, गुड evening. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे channel Kiran vlogs and shorts पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फ्रेंड्स, अभी शाम का टाइम हो रहा था और आज का मेरा vlog स्टार्ट हो रहा है शाम के दिया बाती से लेकर। तो अभी यहाँ पर शाम का दिया बाती का टाइम हो रहा था और थोड़ा सा लेट हो गया था और कुछ काम करने में शायद मैं बिज़ी हो गई थी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले दिया जला लेती हूँ क्योंकि अभी मुझे दिया बाती दिखाना है पूरे घर में, छत में, क्योंकि छत पे तुलसी मंदिर है मेरा, तो वहाँ पे भी दिया बाती दिखाना है। तो मैं चलती हूँ सबसे पहले छत के ऊपर। तो वहाँ यहाँ पर मैं अभी आ गई हूँ छत के ऊपर और यहाँ पर देखिए आज मैंने कपड़े भी नहीं घुसाए हैं क्योंकि कपड़े सूखे ही नहीं थे, बादल था हल्का फुल्का तो जल्दी से कपड़े सूखे नहीं। तो अभी अभी जो भी है सूखा हो ना सूखा हो तो अंदर में घुसा दूँगी, जो सूखा होगा तो वो मैं रूम में आलने पर टांग दूँगी और जो नहीं सूखा होगा उसको मैं ऐसे सीढ़ियों पर दे दूँगी तो वो सूख जाएगा। तो अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पूरे घर में मैं दिया दिखा देती हूँ। ऊपर में तो मेरी शाम की पूजा हो गई थी, अब मैं नीचे आकर पूरे घर में दिया बाती दिखा देती हूँ। इधर आंगन के तरफ आकर भी दिया दिखा देती हूँ और पूरे घर में दिया बाती हो गई है। अब बस यहाँ पर मंदिर में मुझे दिया दिखा देना है तो बस शाम की मेरी पूजा जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और बहुत सिंपल सी शाम की मेरी पूजा होती है और यहाँ पर हो गई है। उसके बाद मैं चली जाती हूँ छत पे और मैंने जैसे कहा था कि मैं कपड़े आज नहीं घुसाई थी तो अभी थोड़ा थोड़ा ना अंधेरा हो गया था और मुझे जो है छत के लाइट जलाना पड़ा। तो यहाँ पर देखिए मैं सभी कपड़ों को ले चलती हूँ नीचे और ज़्यादा कपड़े ना आज थे नहीं और बच्चों के कपड़े थे तो आज मतलब क्या हुआ ना कि कपड़े सूखे ही नहीं थे। मतलब जैसे कि मैं नहाई साढ़े नौ बजे, उसके बाद मैं कपड़े सूखने दी तो एक बार बारिश हुई तो वो भीग गई दोपहर में, तो उस टाइम भीग गई। उसके बाद मैं घुसाई नहीं। उसके बाद हल्की फुल्की कभी कभी बीच बीच में धूप हो रही थी और फिर छाँव हो जा रही थी। तो इस तरह से मौसम हो जा रहा था ना कभी कभी, तो फिर आज जल्दी से कपड़े सूखे नहीं। तो जितने भी हल्के कपड़े हैं वो सारे कपड़े मैं आलने में और मतलब घर के अंदर में रखूँगी और जो कपड़े नहीं सूखे हैं उसको मैं सीढ़ियों पर सूखने के लिए दे दूँगी। तो फटाफट से ये वाला भी काम मेरा हो जाता है क्योंकि ज़्यादा कपड़े तो थे नहीं, तो जल्दी जल्दी ही मेरा सारा काम हो जाता है। और बच्चे अभी खेल रहे हैं और अभी बाहर ही खेल रहे हैं और मेरा काम बस अब ख़त्म मतलब शाम का जो है वो ख़त्म होने वाला है। और काफ़ी ज़्यादा पूरे दिन में काम होता है, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बस लगे ही रहो, काम कभी ख़त्म नहीं होते हैं। सुबह उठो से लेकर रात को सोने से पहले तक इतने ज़्यादा काम होते हैं ना मतलब ऐसे ना घर देख के लगेगा कि हाँ क्या काम होता होगा, लेकिन जो करता है ना उसको पता होता है कि कितने सारे काम होते हैं घर में। तो यहाँ पर देखिए ये शाम के धुले हुए मतलब दोपहर के धुले हुए बर्तन हैं। तो ये सूख गए थे, इसको मैंने ऐसे ही यहाँ पर स्लैब में पलट के रख दिया था। तो इसका जो सारा पानी है वो सूख गया है। अब जो है जितने भी बर्तन हैं सबको मैं स्टैंड पर लगा के रख दूँगी, क्योंकि किचन मैसी हो जाता है ना तो फिर हमें किचन के काम करने में काफ़ी ज़्यादा लेट होने लगता है। तो यहाँ पर देखिए बच्चों के टिफ़िन वगैरह जो थे वो भी मैं रख देती हूँ यहाँ पर। और मेरे घर में ही ऐसा होता है या आप सबके घर में भी बच्चे ऐसे ही करते हैं, मुझे ज़रूर बताइएगा। ये देखिए, ये जब भी किचन में आते हैं ना, फ्रिज में कुछ हो या ना हो, फ्रिज को खोलते ज़रूर हैं। पता नहीं क्यों बच्चे ऐसे क्यों करते हैं, या तो फिर मेरे बच्चे ही करते हैं या फिर सबके बच्चे ऐसे ही करते हैं। तो चलता है उतना। तो फिर यहाँ पर देखिए मैं सभी बर्तनों को स्टैंड पर लगा दी हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देखिए ये दूध मैंने दोपहर को गर्म करके और फ्रिज में मैं डाल दी थी ठंडा करके, क्योंकि मैं इसका जो है मलाई रखती हूँ इकट्ठा करके और फिर उससे घी बनाती हूँ। तो हम लोग घर का ही बना हुआ घी यूज़ करते हैं। तो एक कटोरी तो हो गया है, तो आज नहीं कल मैं इसका जो है मलाई से मक्खन निकाल के फिर घी निकालूँगी, और आज तो नहीं हो पाएगा। और अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैं आटा निकाल ली हूँ, क्योंकि मुझे अभी बनानी है रोटी। और आज का जो खाना है वो काफ़ी सिंपल रहेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी है और सुबह भी सब्ज़ी बनी थी, फिर दोपहर में भी सब्ज़ी बनी थी। तो अभी है ना शाम को सिर्फ हम लोग दूध और रोटी खा लेंगे। ऐसे क्या होता है ना कि ज़्यादा फिर हेवी खाना खा लेने से ना गर्मियों में, मतलब ज़्यादा अगर गर्मी होना और ख़ासकर इस वाले मौसम में ना जब मौसम अचानक से चेंज हो जाता है, तो फिर हमें बीच-बीच में हल्का-फुल्का ही खाना खाना चाहिए, जो हमारे सेहत के लिए अच्छा होता है और पाचन में भी अच्छा हो जाता है, जल्दी से पच जाता है। तो आटा वगैरह गूंद के अभी मैं यहाँ पर रोटियाँ बना रही हूँ और बच्चे अभी पढ़ने के लिए बैठे हैं, तो मैं फटाफट रोटी बना लेती हूँ, फिर मैं भी जाऊँगी थोड़ा सा मैं उन लोगों को चेक करूँगी कि वो लोग क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ और आज ना मैं फ्रेंड्स कल शाम को मैं मार्केट गई थी और जो एक होता है ना जाली जिसमें टमाटर वगैरह बना, पकाते हैं, बैंगन वगैरह पकाते हैं और ये वाली जो जाली है ना, इसमें रोटियाँ भी सिक जाती है। और काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि मैं ये वाला जो है छलनी ही बोल लीजिए या फिर स्टैंड जाली जो भी आप लोग बोलते हैं वो मैं लूँ, क्योंकि ना इस तरह से मैं गैस पर रख देती थी ना रोटी तो वो ना जो गैस का बर्नर है ना उसके छेद ना बंद हो जाते थे और बार बार उसको मुझे धोना पड़ता था। तो अभी ये वाली जो जाली ले ली हूँ ना, इससे मेरा काफ़ी ज़्यादा काम आसान हो गया है और इसके क्या होगा ना, नुकसान भी नहीं होगा। गैस का बर्नर है ना, इससे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचता था उसको, लेकिन ये जाली मैं ले ली हूँ ना तो इसमें ऊपर ही रहता है तो इसमें ज़्यादा हानि भी नहीं करता है और बहुत अच्छे से रोटियाँ भी सिक जाती है। मतलब एक चीज़ से ना कई सारे काम हो जाएंगे। ये मतलब जो मैं जाली लेकर आई हूँ तो बहुत ज़्यादा मेरा काम इससे आसान हो गया है। इतने सालों से ना ये मेरे पास नहीं था, तो कल जाकर मैं सबसे पहले एक ये जाली लेकर आई हूँ और एक चूल्हा जलाने के लिए लाइटर लेकर आई हूँ, क्योंकि मेरे पास लाइटर भी नहीं था और बहुत ज़्यादा माचिस ख़त्म होता था, तो फिर मैं एक लाइटर भी ले आई हूँ और एक जाली लेकर आई हूँ। तो आज शाम का कुछ इस तरह से मेरा vlog था फ्रेंड्स। और अगर आप लोगों को मेरे vlogs पसंद आते हैं ना तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोगों को मेरे vlogs पसंद आते हैं, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.